वेलकम फ्रेंड्स, आज आपके सामने बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही रोचक टॉपिक है धारा 370। अगर आप भारतवर्ष में रहते हैं तो पिछले कम से कम 20 सालों से आप ये सुनते आए होंगे, नहीं तो इससे ज़्यादा भी हो चुका है कि धारा 370 हटाया जाए, जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाया जाए। आखिर क्या है ये धारा 370 जिस पर भारत की सभी राजनीतिक पार्टियां अपने रोटी सेंकते आई हैं, है ना, कि धारा 370 हटा देंगे और भी बहुत कुछ करेंगे। ये सब क्या है, आइए आज हम आपको बिल्कुल विस्तृत दिखाते हैं। आपसे हमारा विनम्र निवेदन है, इस वीडियो को पूरा देखिएगा और आपकी विश्वसनीय ऑल वर्ल्ड की विकिपीडिया के माध्यम से हम इस जानकारी को आपको दिखा रहे हैं, इसे आप इंटरनेट पर खोज सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं धारा 370 के बारे में विस्तृत अध्ययन। धारा 370 भारतीय संविधान का एक विशेष अनुच्छेद है, यानी कि धारा है, जिसके द्वारा जम्मू कश्मीर, जिसे आप जानते हैं कि धरती का स्वर्ग कहा जाता है, जी हाँ, इसे संपूर्ण भारत में अन्य राज्यों के मुकाबले विशेष अधिकार दिया गया है, यानी कि विशेष दर्जा दिया गया है। जो सुविधाएं जम्मू कश्मीर वालों को है वो भारत वालों के लिए नहीं है, मतलब कि अन्य राज्यों में रहने वालों के लिए नहीं है। देश को आज़ादी मिलने के बाद से लेकर अब तक यह धारा भारतीय राजनीति में बहुत विवादित रही है। भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी एवं कई राष्ट्रवादी दल इसे जम्मू कश्मीर में व्याप्त अलगाववाद के लिए जिम्मेदार मानते हैं तथा इसे समाप्त करने की मांग करते रहे हैं। भारतीय संविधान में अस्थायी, संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध सामग्री संबंधित भाग 21 का अनुच्छेद 370 जवाहरलाल नेहरू के विशेष हस्तक्षेप से तैयार किया गया था। स्वतंत्र भारत के लिए जम्मू कश्मीर का मुद्दा आज एक बड़ी समस्या बनी हुई है। और आप देखते होंगे अभी हाल ही में हमारे वीर जवान पुलवामा में लगभग 40 प्लस की संख्या में शहीद हो चुके हैं और ये सब जम्मू कश्मीर में जो विशेष राज्य का दर्जा और विशेष सुविधाएं दिया गया है, इन सभी बातों को अनदेखा करते हुए वहाँ के लोग खुद गद्दारी कर रहे हैं। आइए आगे दिखाते हैं। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि धारा 370 के अंतर्गत क्या विशेष अधिकार दिया गया है जम्मू कश्मीर वालों को। ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। आपसे मैं बार-बार निवेदन करना चाहता हूं, इसमें मैं कोई डांस और मूवी नहीं दिखाऊंगा, पूरा आपके सामने लिखा हुआ है जो भी है, आप उसे देखें और पूरा देखें। देखिए आगे, धारा 370 के प्रावधानों के अनुसार संसद को जम्मू कश्मीर के बारे में रक्षा, विदेश मामले और संचार के विषय में कानून बनाने का अधिकार है, लेकिन किसी अन्य विषय से संबंधित कानून को लागू करवाने के लिए केंद्र को राज्य सरकार का अनुमोदन चाहिए। मतलब समझ गए ना आप लोग, यानी कि जो जम्मू कश्मीर के सांसद लोग हैं वो लोग अपने जम्मू कश्मीर के बारे में रक्षा, विदेश मामले और संचार के विषय में कानून बनाने का अधिकार है, लेकिन किसी अन्य विषय से संबंधित कानूनों को लागू करवाने के लिए केंद्र सरकार को राज्य सरकार का अनुमोदन चाहिए। मतलब कि राज्य सरकार अगर नहीं चाहती है तो नहीं हो सकता है। और आगे देखिएगा, इसी विशेष दर्जे के कारण जम्मू कश्मीर राज्य पर संविधान की धारा 356 लागू नहीं होती। यानी कि आप जानते हैं ना, 356 धारा क्या होती है, अनुच्छेद 356 में क्या कहा गया है, 356 से लेकर के 360 तक आपातकाल, जम्मू कश्मीर में आपातकाल नहीं लागू हो सकता। तो अब आप समझ गए होंगे कि भारत का अगर राष्ट्रपति भी चाहे तो इस राज्य के संविधान को बर्खास्त नहीं कर सकता। मतलब जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति शासन लागू नहीं हो सकता है। और नीचे देखिएगा, इस कारण से राष्ट्रपति के पास राज्य के संविधान को बर्खास्त करने का अधिकार भी नहीं है। और इसी सब की वजह है कि वहाँ पर उपलब्ध जो सभी उपद्रवी हैं वो इसका फायदा गलत तरीके से उठा रहे हैं। हमारी आपसे विनम्र निवेदन है, कृपया इस वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कर दें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा और इस वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं बार-बार बोलता हूं, आपको पूरी जानकारी समझ में आएगी। आगे देखिएगा क्या होता है। सन 1976 का शहरी भूमि कानून जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं होता है, यानी बहुत सा ऐसा कानून है जो कि जम्मू कश्मीर में नहीं लागू, अन्य भारत के राज्यों में लागू हो सकता है। भारत का राष्ट्रपति भारत के अन्य 28 राज्यों में जब कहे चाहे तो आपातकाल लगा सकता है, जब चाहे वहाँ का नियम कानून बदल सकता है, लेकिन जम्मू कश्मीर के बारे में ऐसा कतई नहीं कर सकता है। आगे देखते हैं, इसके तहत भारतीय नागरिक को विशेष अधिकार प्राप्त राज्यों के अलावा भारत में कहीं भी भूमि खरीदने का अधिकार है। यानी भारत के दूसरे राज्यों के लोग जम्मू कश्मीर में जमीन नहीं खरीद सकते। समझ गए ना आप? अगर आपका इरादा है कि हम जाएंगे जम्मू कश्मीर में ज़मीन लेकर के रहेंगे, तो आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो, आप जम्मू कश्मीर में जगह ज़मीन नहीं खरीद सकते, वहाँ पर घर गृहस्थी नहीं बसा सकते। हाँ, किसी मित्र के यहाँ भले रह सकते हैं कुछ दिन, लेकिन अपनी संपत्ति नहीं बना सकते हैं। और आगे देखिएगा, भारतीय संविधान की धारा 360, जिसके अंतर्गत देश में वित्तीय आपातकाल लगाने का प्रावधान है, यह भी जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं होती है। जम्मू और कश्मीर का भारत में विलय करना ज़्यादा बड़ी ज़रूरत थी। इस काम को अंजाम देने के लिए धारा 370 के तहत कुछ विशेष अधिकार कश्मीर की जनता को उस समय दिए गए थे। ये विशेष अधिकार निचले अनुभाग में दिए जा रहे हैं। आइए दिखाते हैं आपको जम्मू कश्मीर में क्या है विशेष अधिकार। ध्यान दीजिएगा और इस वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं बार-बार बोलता हूँ, आपको सारे मुद्दे समझ में आएंगे, बिल्कुल विस्तृत समझ में आएंगे। देखिए, जम्मू कश्मीर वालों को क्या विशेष अधिकार है।
जम्मू कश्मीर के नागरिकों के पास दोहरी नागरिकता होती है, यानी कि एक तो वो जम्मू कश्मीर के नागरिक हैं, उनके पास उसकी नागरिकता है, दूसरी वो भारत के नागरिक हैं। जम्मू कश्मीर का राष्ट्रध्वज अलग होता है, मतलब अब आप समझ गए होंगे इतना बड़ा आखिर इन लोगों को देने का क्या जरूरत थी। यानी कि आपका तिरंगा जम्मू कश्मीर का राष्ट्रध्वज नहीं है। यहाँ पर लिखी जानकारी के अनुसार जम्मू कश्मीर का राष्ट्रध्वज अलग होता है। आगे देखिए, आगे देखिए नंबर तीसरा क्या कहता है। तीसरा नंबर है जो वो क्या कह रहा है कि जम्मू कश्मीर की विधानसभा का कार्यकाल छः वर्षों का होता है, जबकि आपके अन्य राज्यों का पाँच वर्ष का होता है, जबकि भारत के अन्य राज्यों की विधानसभाओं का कार्यकाल मात्र पाँच वर्ष का होता है। जम्मू कश्मीर के अंदर भारत के राष्ट्रध्वज या राष्ट्रीय प्रतीकों का अपमान अपराध नहीं होता है। मतलब आप समझ गए, जम्मू कश्मीर के अंदर अगर भारत के राष्ट्रध्वज या राष्ट्रीय प्रतीकों का कोई अपमान होता है तो ये अपराध नहीं होता है। उनको पूरा छूट दी गई है कि बाबू तुम जो चाहो वो करो, भारत को गाली दो, राष्ट्रध्वज जलाओ, जवानों को पत्थर मारो, सब कुछ छूट है तुम्हारे लिए। आगे देखिएगा, भारत के उच्चतम न्यायालय के आदेश जम्मू कश्मीर के अंदर मान्य नहीं होते। मतलब भारत का जो सुप्रीम कोर्ट है आपका, जो कि अन्य राज्यों की देखभाल करता है पूरे भारतवर्ष की, उसका कोई भी आदेश वहाँ नहीं चलने वाला है। भारत के उच्चतम न्यायालय के आदेश जम्मू कश्मीर के अंदर मान्य नहीं होते हैं। भारत की संसद को जम्मू कश्मीर के संबंध में अत्यंत सीमित क्षेत्र में कानून बना सकती है। मतलब अगर भारत की संसद चाहती है कोई भी तो वहाँ पर बहुत सीमित क्षेत्र में कानून बना सकती है, बस उसके ज़्यादा कुछ भी नहीं। आगे देखिएगा, जम्मू कश्मीर की कोई महिला यदि भारत के किसी अन्य राज्य के व्यक्ति से विवाह कर ले तो उस महिला की नागरिकता समाप्त हो जाएगी। इसके विपरीत यदि वह पाकिस्तान के किसी व्यक्ति से विवाह कर ले तो उसे भी जम्मू कश्मीर की नागरिकता मिल जाएगी। मतलब कितना उल्टा प्रावधान किया गया है आप खुद जान सकते हैं। अगर कोई भी लड़की जो कि जम्मू कश्मीर की है, अगर वो भारत के मानते हैं यूपी के किसी लड़के से विवाह कर लेती है या महाराष्ट्र या फिर आपके बिहार, कहीं से भी किसी अन्य लड़के से विवाह कर लेती है, तो उस लड़की को जम्मू कश्मीर से निकाल दिया जाएगा, यानी कि उसकी नागरिकता वहाँ से समाप्त कर दी जाएगी। लेकिन अगर वो लड़की पाकिस्तानी से, यानी उन दुष्ट प्रकृति के व्यक्तियों से शादी कर लेती है, तो वहाँ का जो पाकिस्तान का व्यक्ति है उसको जम्मू कश्मीर की नागरिकता दे दी जाएगी। है ना कैसा अंधा कानून। अपने विचारों को जरूर कमेंट करिएगा इसके बारे में और इसे ख़त्म कराने के लिए भरसक प्रयास करिएगा। आगे देखते हैं आगे क्या है। धारा 370 की वजह से जम्मू में, यानी कि जम्मू कश्मीर में माफ़ करिएगा, यहाँ पर केवल कश्मीर लिखा हुआ है, जम्मू नहीं है भाई, ठीक है। धारा 370 की वजह से कश्मीर में आरटीआई और सीएजी जैसे कानून लागू नहीं होते हैं, यानी कि अगर आप चाहें तो आरटीआई के तहत भारत के किसी भी राज्यों में होने वाले सरकारी कामकाज की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि आपके माननीय सांसद जी या माननीय विधायक जी आपके भारत के फलाने राज्य में कितना काम किया। लेकिन आप जम्मू कश्मीर के बारे में ऐसा कतई नहीं जान सकते हैं। आगे देखिएगा क्या है ये दुर्भाग्य। कश्मीर में महिलाओं पर शरीयत ला, कानून लागू है। शरीयत कानून क्या है इसके बारे में हम आपको बताएंगे, कमेंट करिएगा अगर आप जानना चाहते हैं तो। कश्मीर में पंचायत को अधिकार प्राप्त नहीं है। कश्मीर में चपरासी को 2500 रुपये ही मिलते हैं। मतलब कश्मीर में जो चपरासी का काम करेगा उसे मात्र 2500 रुपये मिलेंगे, बस, उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। कश्मीर में अल्पसंख्यकों को, हिंदू यानी कि सिख को 16% आरक्षण नहीं मिलता है। धारा 370 की वजह से कश्मीर से बाहर के लोग ज़मीन नहीं खरीद सकते। धारा 370 की वजह से ही कश्मीर में रहने वाले पाकिस्तानियों को भी भारतीय नागरिकता मिल जाती है। मतलब कोई भी जम्मू कश्मीर में अगर पाकिस्तानी स्थित है उसको आप भगा नहीं सकते हैं, क्योंकि वो जम्मू कश्मीर का नागरिक है, उसे नागरिकता मिल जाती है। समझ रहे ना? तो ये सब कड़ियाँ आप लोग देख चुके हैं। अपने विचारों को ज़रूर कमेंट करिएगा। अगर आप इसके बारे में और भी ज़्यादा कुछ जानना चाहते हैं तो हम ज़रूर आपको बताएंगे। आपसे हमारे विनम्र निवेदन और प्रार्थना होगी कि इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करें और इस संपूर्ण जानकारी को साझा करें और इस लाइव को लाइक अवश्य करें बाबू, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को धारा 370 के बारे में मालूम हो सके। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मैं राजकुमार यदुवंशी फिर से मिलूंगा आपकी अगली नई जानकारी के साथ। इस वीडियो में हमने किसी को हतोत्साहित या किसी को निराश करने की कोई भी कोशिश नहीं किया। अगर कोई मैंने कोई बात गलत बोला तो उसके लिए माफ़ करिएगा, लेकिन मैंने जो भी जानकारी दिखाया आपको इंटरनेट के सोर्स विकिपीडिया के माध्यम से दिखाया। तो आप देख लीजिए जम्मू कश्मीर का ध्वज क्या है। जम्मू कश्मीर का ध्वज तिरंगा नहीं है, ये जम्मू कश्मीर का ध्वज है जो आप देख रहे हैं, ये जम्मू कश्मीर का ध्वज है। जी हाँ बिल्कुल। जम्मू और कश्मीर के ध्वज की गहरी लाल पृष्ठभूमि श्रम की परिचायक है, जिसके ऊपर बना हल कृषि को दर्शाता है। ध्वज पर बनी तीन ऊर्ध्वाधर धारिये राज्य के तीन भूभागों जम्मू कश्मीर घाटी तथा लद्दाख का प्रतिनिधित्व करती हैं। जम्मू और कश्मीर भारत का एकमात्र राज्य है जिसे अपना ध्वज फहराने का अधिकार प्राप्त है, क्योंकि इस राज्य को भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 के अंतर्गत विशेष राज्य का दर्जा दिया गया है। तो दोस्तों अपने विचारों को जरूर कमेंट करिएगा और मित्रों में शेयर करिएगा। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।